नमस्ते, चैनल में आपका फिर से स्वागत करता हूँ। जो 1st March में जिन जिन्होंने 15 दिन के सर्कल में जो फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग का जो हमारा सर्कल चलता है उसमें जिन्होंने कुंडली दी थी उसमें से जिनकी कुंडली सिलेक्ट हुई है उनकी कुंडली की आज मैं फिर से रीड करने की कोशिश करूँगा, उनके दो सवालों के जवाब देने की कोशिश करूँगा। नेक्स्ट जो सर्कल है वो 15 मार्च का है। अगर आप लोग भी अपनी कुंडली रीड करवाना चाहते हैं, अगर आपकी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट करवाना है तो व्हाट्सएप पे जो डिस्क्रिप्शन में नंबर है उस पर आप हाई लिख के भेज दीजिए। अगर आपकी कुंडली सिलेक्ट होती है, क्योंकि सिलेक्टेड कुंडली की रीडिंग होती है, तो 15 मार्च के बाद आपकी कुंडली की रीडिंग हो जाएगी, आपके दो सवालों के जवाब दिए जाएंगे। अगर आपकी फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग आप कराना चाहते हो, उस सर्कल में डालना चाहते हैं, फिर से बोलूँगा सिलेक्टेड कुंडली की ही रीडिंग होती है। आप लोगों का प्यार, आपके सब्सक्रिप्शन के सब्सक्राइब जो आप लोग मेरे चैनल को करें उसके लिए थैंक यू सो मच। मेरा नया चैनल है लेकिन उसमें आप लोग जो इतनी जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर रहे हैं उसके लिए थैंक यू सो मच। अगर आप पर्सनल रीडिंग कराना चाहते हैं, इंस्टेंट रीडिंग कराना चाहते हैं तो उसके लिए भी व्हाट्सएप पे हाई लिख के भेज दीजिए और मुझे बता दीजिए कि आपको पर्सनल रीडिंग करवानी है। पर्सनल रीडिंग चार्जेबल होती है, उसके आपको कॉस्ट देने होते हैं, उसकी वीडियो नहीं बनती, आपको पर्सनल रीडिंग में आपके सारे सवालों के जवाब पर्सनली दिए जाते हैं। यहाँ पे दो सवालों के जवाब दिए जाते हैं और वीडियो बनती है, वीडियो में ही सवालों के जवाब दिए जाते हैं। जो फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग होती है, जिनकी कुंडली सिलेक्ट होती है उनकी, मैं फिर से बोलता हूँ, जिनकी कुंडली सिलेक्ट होती है फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग में 15 दिन के सर्कल में उनकी रीडिंग होती है, ठीक है। जिनकी कुंडली सिलेक्ट नहीं हो पा रही है वो फिर से रिपीट डाल के मेरे चैनल का जो सब्सक्रिप सब्सक्राइब किया आपने उसका स्क्रीनशॉट मुझे व्हाट्सएप पे भेज दीजिए। मैं कोशिश करूंगा जी कि आपकी कुंडली नेक्स्ट प्रोसेस में सिलेक्ट हो जाए, ठीक है। मैं कोशिश करता हूँ, सबकी नहीं हो पाती है, जिनकी होती है उनकी मैं रीडिंग कर देता हूँ। तो शुरू करते हैं। 1st March तक जिन्होंने मुझे भेजी थी उनकी जिनकी रीडिंग हो रही है, जिनकी सिलेक्शन हुई है, उनकी रीडिंग करने की कोशिश करते हैं आज। माफ़ कीजिएगा, लाइट <clears throat> चली गई है, वीडियो बनाते बनाते लाइट चली गई है और इलेक्ट्रिसिटी मेरा बैकअप नहीं है मेरे घर में और मेरे पास अभी टाइम भी नहीं है कि मैं फिर से वीडियो बना पाऊँ। तो ये वीडियो शायद मेरे ज़्यादा ना हो पाए, व्यूज़ ना आ पाए, क्योंकि शायद आप लोगों को वीडियो में मेरी लाइटिंग का थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है, बिकॉज़ मैं बिल्कुल अपने जो नॉर्मल लाइट्स है उससे काम कर रहा हूँ, जो मोबाइल लाइट्स है उससे अब मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो क्या पता कैसा है ये वीडियो बनेगा, बट अब मैंने कमिटमेंट करी है तो अब मेरे को मेरे पास टाइम नहीं है, तो माफ़ कीजिएगा आप लोगों को ऐसी वीडियो मेरे को कंटिन्यू करना पड़ेगा। तो चलो, थैंक यू, लाइट आ गई, एक सेकेंड, चलिए शुरू करते हैं। भावना जी, थैंक गॉड लाइट आ गई। तो <clears throat> आपके बारे में जो आपने सवाल पूछा था, ये जो पहली जो कुंडली है भावना जी की है, आपका लास्ट का जो नंबर है 94 है मोबाइल का, और आपका जो दो सवाल था वो दो सवाल में से एक था जी कि राहु की महादशा कैसे कटेगी और उससे आपको क्या बेनिफिट या क्या लॉस होगा, आप क्या एक्सपेक्ट कर सकती है राहु की महादशा में। दूसरा आपके लव लाइफ को लेके <clears throat> पूछा था जी कि क्या आपकी लाइफ में कोई नया लव अफेयर या नया लव लाइफ शुरू हो रहा है या उसमें कोई आ, कोई कैसा रिलेशनशिप रहेगा कि नहीं रहेगा। आपको पता है राहु की महादशा जो है वो लंबी है, काफ़ी काफ़ी लंबी होती है राहु की महादशा, 18-20 साल के लिए राहु की महादशा होती है।
इस महादशा में आपने जो सवाल पूछा उसमें ये मैं कह सकता हूँ कि राहु आपके पहला पॉइंट है, आपके जो लगन है वो कैप्रिकॉन लगन है और कैप्रिकॉन का जो मालिक होता है वो शनि होता है। शनि आपके पंचम स्थान में बैठा हुआ है, एजुकेशन के हाउस में, रिलेशन लव अफेयर के हाउस में बैठा हुआ है और उसका जो मालिक है, फिफ्थ हाउस का जो मालिक है वो राहु के साथ बैठा हुआ है, शुक्र है और उसके साथ गुरु बैठा हुआ है। तो गुरु, राहु और शुक्र का जो यहाँ पे जो कंजंक्शन है, इस वजह से मैं ये बोल सकता हूँ जी कि एक तो गुरु चंडाल योग बनता है इसका आपका, लेकिन सिक्स्थ हाउस का राहु काफ़ी काफ़ी स्ट्रांग होता है। पॉजिटिव राहु अगर देखा जाए, राहु की महादशा पॉजिटिव और नेगेटिव लेके आती ही है। तो राहु की महादशा में नेगेटिव और पॉजिटिव का मैचिंग रहेगा ही रहेगा, चाहे कितना भी अच्छा राहु हो, लेकिन थोड़ा बहुत नेगेटिविटी ज़रूर लाएगा ही लाएगा। <clears throat> यहाँ पे गुरु और शुक्र के साथ बैठने के कारण राहु की नेगेटिविटी नेगेटिविटी काफ़ी हद तक कम होगी, लेकिन कहीं ना कहीं शुक्र और गुरु की जो अपने इफेक्ट्स हैं, पॉजिटिव इफेक्ट्स हैं, उसमें भी कमी आएगी, बिकॉज वो राहु की नेगेटिविटी को ख़त्म करने में ही अपना टाइम इन्वेस्ट करेंगे और अपनी जो पॉजिटिव रिजल्ट है उसमें देने में थोड़ी सी कमी ज़रूर दिखाएंगे, काफ़ी हद तक की कमी दिखाएंगे। इस वजह से आपको राहु के गुरु और शुक्र के उपाय करने चाहिए, माँ दुर्गा या माँ काली की पूजा आराधना करनी चाहिए और गुरु के नाम पे, गुरु के लिए आपको बृहस्पतिवार को किसी भी मंदिर में कुछ दान देना चाहिए, ठीक है। राहु की महादशा की एक्सपेक्टेशन कैसी होगी, मैं ये बोल सकता हूँ कि छठे घर का राहु पावरफुल होता है। छठे घर के राहु में कहीं ना कहीं ये ज़रूर शो करता है जी कि इस पॉइंट, इस महादशा में आपको काफ़ी अच्छी सारी ग्रोथ मिलने के चांसेस बन सकते हैं, लेकिन वो भी जो ग्रोथ बनेंगे वो आपकी टेढ़े कामों से होंगे, सीधे कामों से राहु कभी काम नहीं बन, बनवाएगा। आप अपने कामों में बहुत ज़्यादा मेहनत करेंगी और मेहनत करके और आप अपने कामों में डिस्प्यूट को रेजोल्यू डिस्प्यूट को रिजॉल्व करके आगे बढ़ने की कोशिश करेंगी और आपकी लाइफ में डिस्प्यूट्स आते रहेंगे और आप उसको फाइट बैक करेंगे और फाइट बैक करके जब भी जब भी आपके लाइफ में कोई डिस्प्यूट या कोई हेल्थ इश्यूज आएंगे, आप जब उससे रिकवर करेंगे तो उसके बाद आपकी लाइफ में कोई ना कोई ग्रोथ ज़रूर आएगी। सिक्स हाउस के राहु में कहीं ना कहीं ज़रूर ये भी बोलूँगा जी कि कहीं ना कहीं पैसे की आपको अच्छे बेनिफिट्स दिखते हैं, क्योंकि वर्क प्लेस में सिक्स हाउस का राहु कहीं ना कहीं कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में आपको बेनिफिट देने की कोशिश करता है। तो राहु यहाँ बैठने के कारण आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी अच्छा फल मिलेगा और हो सकता है शुक्र और गुरु भी इसमें आपको मदद करेंगे। साइमल्टेनियसली अगर आप लिटिगेशन में जा रही हैं या आप लिटिगेशन में हैं या आप किसी सर्विस में हैं, जैसे मेडिकल लाइन में कोई सर्विस कर रही हैं या आप ऐसी फील्ड में नर्सिंग, मेडिसिन या किसी ऐसी फील्ड में है या आप सोशल वर्क में हैं, तो आपके लिए ये दशा अच्छी रहेगी। आप यहाँ पे अपने दिमाग की चतुराई से काम करके आगे ग्रोथ लेने की कोशिश कर सकती हैं। राहु की महादशा में आपको सीधे काम करने में को, कोई सीधे काम करने की पूरी कोशिश करनी चाहिए, लेकिन अगर नहीं हो पाता तभी कोई टेढ़ा रास्ता अपनाइएगा। पॉलिटिक्स में जाता है दिमाग, गॉसिप्स में दिमाग जाता है और टेढ़े काम करने के और शॉर्टकट ढूँढने की कोशिश करता है राहु हमेशा। लेकिन शॉर्टकट तभी कोशिश करिएगा ढूँढने की जब लॉन्ग कट आपको दिखाई ना दे या इम्पॉसिबल के बराबर हो, तो शॉर्टकट कम लेने की कोशिश करिएगा। ग्रोथ आपकी लाइफ में होगा, लेकिन कभी जब भी आप डिस्प्यूट क्रिएट डिस्प्यूट होके तभी आपको ग्रोथ मिलेगा। अब बात आती है कि लव लाइफ या लव लाइफ और लाइफ में प्यार का कैसे कंडीशन रहेगा। यहाँ पे कहीं ना कहीं यहाँ पे लव लॉस दिखाता है, क्योंकि शनि भी पंचम स्थान में बैठा हुआ है और सातवें घर का मालिक जो पार्टनरशिप को डिनोट करता है चंद्रमा, वो भी छठे बारहवें घर में जाके बैठ चुका है। तो कहीं ना कहीं ये ज़रूर दिखाता है जी कि या तो पार्टनरशिप में या लव लाइफ में एक डिस्टेंस रहेगा, लॉस रहेगा और राहु की महादशा में भी कहीं ना कहीं ये एक तरीके से डिस्टेंस या अनसेटिस्फेक्शन ज़रूर दिखाता है। अगर आप किसी किसी पर्सन से जो अगर आप प्यार करके शादी करती हैं तो अगर वो आपके डिस्ट आपके बर्थ प्लेस से या आपकी लाइफ में कहीं दूर से आपके आए या कोई अदर कास्ट या ऐसी कोई कम्युनिटी से हैं जो आपकी कास्ट या कम्युनिटी से मैच नहीं करते और कहीं डिस्टेंस से आते हैं, तो हो सकता है इसमें थोड़े बेनिफिट्स हों। लेकिन फिर भी यहाँ पे लव लाइफ में ज़्यादा अच्छा ग्रोथ नहीं दिखाता। उसके दो तीन रीज़न हैं। शुक्र छठे घर में बैठा हुआ है, शनि पंचम स्थान में बैठा हुआ है और जो सातवें घर का मालिक शादी और घर का जो शादी और पार्टनरशिप को जो डिनोट करता है उसका मालिक चंद्रमा जाके बारहवें घर में बैठा हुआ है। तो अगर आप लव लाइफ और इन सब चीज़ों में ज़्यादा इंडल्ज होंगी तो कहीं ना कहीं आपको डिसअपॉइंटमेंट मिलेगी, आपको अनसेटिस्फेक्शन मिलेगी, आपको थोड़ी सी परेशानी होगी, जो मुझे दिखाई देता है। हो सकता है मैं गलत हूँ, लेकिन जितना मुझे दिखाई देता है ये यहाँ पे इंडिकेट करता है और कहीं ना कहीं डिस्प्यूट क्रिएट करता है आपकी। अगर आप थोड़ी लव लाइफ में भी अगर आप स्मार्ट मूव करेंगी तो वहाँ पे भी आपको ज़्यादा दिक्कत होगी, इंस्टेड ऑफ अगर आप एक स्ट्रेट और एक लॉन्ग टर्म फोकस रखें और अपने आप को क्लीन और सीधा अपने आप को रिप्रेजेंट ना करें। कहीं ना कहीं अगर आप कुछ हिडन रखें या कुछ प्रॉब्लम, अगर कुछ अपनी चीज़ें छुपाएंगी तो और भी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन क्रिएट होंगी। हालांकि यहाँ पे लव लाइफ में ज़्यादा पॉजिटिविटी दिखाई नहीं देती है, इसके लिए आपको कुछ उपाय करने पड़ेंगे। शुक्र के उपाय ज़रूर करने पड़ेंगे, शनि के उपाय करने पड़ेंगे और चंद्रमा के उपाय करने पड़ेंगे। भोलेनाथ की पूजा भी करिएगा, जो उपाय पहले बोले हैं उनके साथ साथ भोलेनाथ की पूजा भी करिएगा तो आपके लिए अच्छा रहेगा। राहु की महादशा में भोलेनाथ की पूजा करते रहिएगा और भोलेनाथ की आराधना करिए और दान धर्म करिए और इससे आपको फ़ायदा मिलेगा और इससे आपको ग्रोथ अच्छी मिलेगी। और शॉर्टकट को थोड़ा सा कम यूज़ करने की कोशिश करिए, आपको ग्रोथ अच्छी मिलेगी। लॉ फील्ड में अगर जाती हैं तो भी उसमें अच्छा फील्ड मिलेगा। मेडिकल और वगैरह में मैंने बोल ही दिया है, अगर आप जाती हैं और सर्विस सेक्टर में रहती है तो अच्छा फील्ड रहेगा। राहु की महादशा में इन सब चीज़ों में अच्छा बेनिफिट मिलने के चांसेस हैं और एजुकेशन भी आगे बढ़ने के चांसेस हैं। हो सकता है आप एजुकेशन में आगे फर्दर कंटिन्यू करें और कुछ ऐसी एजुकेशन, हाँ राहु की महादशा में शुक्र के साथ बैठे तो ये भी हो सकता है कि कहीं कोई ब्यूटी रिलेटेड आप कोई काम करें या आप एक्टिंग वगैरह में भी जा सकते हैं, लेकिन बाद में आपको उसमें सोशल वर्क को ज्वाइन करेंगे या आपकी कम्युनिकेशन या आपकी अपनी पर्सनैलिटी से आप अपनी एबिलिटी से, अपने चार्म से सोशल, अपनी सोसाइटी में सोशल वर्क में काफ़ी अच्छा आगे बढ़ सकती हैं। ठीक है, तो राहु की महादशा में आपको अच्छा फल मिलने के चांसेस है, लेकिन डिफ़िकल्टी के साथ आप फाइट करेंगे जितना उतना आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आ, दूसरी कुंडली रीड करने से पहले भावना जी एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी फ़ायदा मिल सकता है अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जाना चाहती हैं तो। अगर आप कोई हायर हायर पोस्ट के लिए कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जाती हैं या कुछ करते हैं उसमें भी आपको फ़ायदा मिल सकता है। अपनी हेल्थ को लेकर थोड़ा ध्यान में रखिएगा, अगर मैंने पहले बोल दिया तो ठीक, नहीं तो ध्यान में रखिएगा हेल्थ को भी हो सकता है, आपको हेल्थ को लेकर थोड़ा ख्याल रखिएगा अपना राहु की महादशा में। अब दूसरी कुंडली आती है राजदीप की है। राजदीप आपका जो लास्ट नंबर है मोबाइल का वो है सिक्स नाइन और क्या बोलते हैं, आपने भी मुझसे, आपने जो मुझसे दो सवाल पूछे हैं वो जो सवाल पूछे हायर एजुकेशन में स्कोप और करियर और ग्रोथ के रिगार्डिंग पूछा, ये करियर कैसा रहेगा, गवर्नमेंट जॉब या प्राइवेट जॉब रहेगी, कैसी रहेगी। और आपने जो मुझे सवाल दिए हैं उसमें आपने मुझसे यही दो इम्पोर्टेंट सवाल पूछे हैं। देखिए आपकी भी राहु की महादशा चल रही है और यहाँ एक चीज़ है राजदीप जी, आपकी ये रिपीट कुंडली है, आपने मुझे कई बार रिक्वेस्ट डाली थी, पहले रीड नहीं कर पाया हूँ, तो ये रिपीट कुंडली में आती है, तो आपकी कुंडली रिपीट कुंडली में जो आपकी सिलेक्शन हुई है। और दूसरा पॉइंट ये है जी कि आपकी जो कुंडली है वो सजिटेरियस लगन है आपका, गुरु आपके लग्नेश होते हैं, गुरु आपके लग्नेश होकर अष्टम स्थान में जाके बैठ गए हैं, तो कहीं ना कहीं अपने हेल्थ को लेकर थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, हो सकता है हेल्थ में थोड़ी सी दिक्कत हो, और राहु की महादशा में ज़रूर हेल्थ को लेकर थोड़ा ध्यान में रखिएगा, हेल्थ में लेकर दिक्कत हो सकती है। लेकिन अगर आपके सवालों के जवाब देना चाहूँ तो सवालों के जवाब ये है जी कि देखिए स्ट्रगल करेंगे आपको फ़ायदा मिलेगा, हायर एजुकेशन की समय अभी भी है, कोई दिक्कत नहीं है। आप कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम कर देने के साथ, कॉम्पिटिटिव एग्जाम दे के अगर कोई एजुकेशन लेना चाहते हैं, हायर एजुकेशन लेना चाहते हैं, उसमें आपको सक्सेस मिलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्योंकि जो राहु है आपके भी छठे घर में बैठा हुआ है और छठे घर का राहु बैठा हुआ है शुक्र के साथ, सूर्य के साथ और बुध के साथ, ये चार प्लेनेट छठे घर में जाके बैठ गए हैं, तो कहीं ना कहीं जाके यहाँ पे यही शो करता है कि यहाँ पे आपको अपने हेल्थ को लेकर थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा और जो भी चीज़ें होंगी वो स्ट्रगल और मेहनत करके ही मिलेंगी, ईजिली कुछ नहीं मिलेगा। यहाँ पे पॉजिटिव है जी कि शुक्र के घर में राहु बैठे हैं, शुक्र मित्र राशि के हैं, शुक्र मित्र हैं राहु के, और छठे घर का राहु पावरफुल होता है, मैंने हमेशा बोला है तीसरे छठे और दसम घर का राहु बहुत पावरफुल होता है। शुक्र मित्र राशि के हैं, अपने स्व राशि में बैठे हुए हैं, इसलिए आपके लिए फ़ायदेमंद है। आप कोई भी चीज़ करेंगे, अगर आप आपके पास जो भी चीज़ें हैं, अगर आप डेप्थ पे रिलेटेड या कोई भी चीज़ अगर आप सीखना चाहेंगे इस पॉइंट ऑफ व्यू में कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, तो उसमें फ़ायदा है। सूर्य भी छठे घर में बैठा है, सूर्य छठे घर में थोड़ा सा ज़रूर कॉम्प्लिकेशन है और एनिमी राशि में भी है, ज़रूर कॉम्प्लिकेटेड है, पर सूर्य की भी महादशा नहीं चल रही है। दूसरा पॉइंट ये है जी कि सूर्य कहीं पर भी अस्त नहीं होते, छः आठ बारह का उसको दोष नहीं लगता है। बुध जरूर छठे घर में बैठे हुए हैं, ये ज़रूर गलत चीज़ है, लेकिन साइमल्टेनियसली बोलूँगा कि मित्र राशि में बैठे हुए हैं, इसलिए यहाँ पे उतना ख़राब रिजल्ट नहीं देंगे। अब बुध से रिलेटेड जो चीज़ें हैं वो दूसरी चीज़ें हैं। और हाँ, जॉब एक चीज़ ज़रूर होती है बुध की, लेकिन ये भी यहीं पे ये शो करता है कि आपको सडन गेन ज़रूर मिल सकता है। अगर आप डीप स्टडी करके कोई भी चीज़, अगर आप डीप स्टडी करके जॉब में जाते हैं, करियर में जाते हैं, तो आपको ग्रोथ मिलेगा। कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम और आपको कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम से ही अगर आप आगे बढ़ना चाहते हैं तो आपको बहुत अच्छा फ़ायदा मिलेगा। एजुकेशन में आपको ज़रूर स्ट्रगल रही होगी, भावना जी की भी शायद एजुकेशन में स्ट्रगल रही है, हो सकता है आ, ये चीज़ उनकी भी रही होगी, लेकिन आपकी भी कुंडली में स्ट्रगल रही है एजुकेशन में, मुझे जितना दिखाई दे रहा है। मेहनत करके आप एजुकेशन करें, अगर ईजिली हुआ है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन यहाँ पे आपको आगे भी स्ट्रगल करके ही चीज़ें मिलेंगी, ईजिली कुछ नहीं मिलेगी। गवर्नमेंट जॉब के ज़रूर चांसेस बनते हैं अगर आप अच्छा काम करते हैं। अगर सूर्यदेव को जल चढ़ाएँ रोज़ डेली बेसिस पे तो आपको गवर्नमेंट जॉब के अच्छे चांसेस मिल जाएँ, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में अच्छा फ़ायदा मिलेगा। चंद्र भोलेनाथ की पूजा करेंगे तो भी अच्छा फ़ायदा मिलेगा, और भोलेनाथ की पूजा करेंगे तो चंद्र भी एक्टिव हो जाएंगे और सडन गेन डीप स्टडी में आपको मदद करेंगे। जो लग्नेश जो आपके आठवें घर में जाके बैठ गए हैं तो इस वजह से आपको डीप स्टडी में ये भी मदद करेंगे, लग्नेश भी आपको मदद करेंगे। नवम और चौथे घर के मालिक होकर बैठे हुए हैं, आपको किसी और चीज़ की, आपको अभी इसी चीज़ को, इन्हीं चीज़ों में फोकस करना चाहिए और अपनी लाइफ में एट प्रेजेंटली सिर्फ ग्रोथ को लेकर फोकस करना चाहिए और अपनी जॉब को लेकर फोकस करना चाहिए, किसी और चीज़ में नहीं इंडल्ज होना चाहिए। और अगर ऐसी चीज़ें, अगर आप जॉब और अपनी करियर को लेकर फोकस रखेंगे तो ज़िंदगी में अच्छा रहेंगे। स्पिरिचुअलिटी में अगर जाएंगे तो भी आपको अच्छा रहेगा, आपको अच्छा बेनिफिट मिलेगा। आप अपने आप को क्लीन एंड राइट पाथ पर रखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। राहु यहाँ पर ज़रूर टेढ़े काम कराने की कोशिश ज़रूर करेगा, लेकिन कोशिश ये करिएगा जी कि जब नेसेसिटी हो तभी हो, और शॉर्टकट तभी लें जब आपको नेसेसिटी लगे या ज़रूरी लगे, इसके अलावा ना लें। मैं बार बार यही बोलता हूँ, राहु की महादशा में शॉर्टकट लेने से बचने की कोशिश करिए। अगर शॉर्टकट लेते हैं तो मजबूरी में लीजिए या कोई रास्ता आगे ना दिखे तभी लें। तो आपकी करियर को लेकर और एजुकेशन को लेकर कोई दिक्कत नहीं है, करियर आप चलाते रहिए, शिव की पूजा करते रहिए, आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम से ही फ़ायदा मिलेगा। और अगर आप सर्विस सर्विस कुछ करते हैं, कुछ दान धर्म करते हैं या लोगों की सेवा में जाते हैं तो आपको और बेनिफिट मिलेगा। ज़रूर ये बोलूँगा जी कि एकाकीपन आपके लिए ज़्यादा अच्छा है, अकेले जितना आगे रन करेंगे उतना अच्छा रहेगा। किसी की मदद या किसी से एक्सपेक्टेशन करेंगे तो डिसअपॉइंटमेंट ही मिलेगी और कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं वो डिसअपॉइंट ही करेगा और कहीं ना कहीं आपको नुकसान नहीं रहेगा। तो केतु आपके अष्टम घर में, आठवें घर में, सॉरी माफ कीजिए, बारहवें घर में बैठा हुआ है और आठ नंबर लिखा हुआ है, तो मैं यही बोलूँगा जी कि कहीं ना कहीं केतु यहाँ पर अकेलापन ज़रूर दे रहा है, तो ज़रूर अपने अकेलेपन को एक्सेप्ट करिए और उसके साथ जुड़ के अपनी ग्रोथ की तरफ फोकस करिए। सोशल वर्क करते रहिए, सोशल काम करिए, जिससे आपकी जो मेंटल स्थिति है वो अच्छी रहे। चीज़ों को जानने की ज़्यादा कोशिश करिए, क्योंकि जुपिटर आठवें घर में बैठे हुए हैं, यहाँ पे डीप स्टडी, अपने काम से रिलेटेड भी अगर ज़्यादा डीप स्टडी करते हैं आप तो अच्छा फ़ायदा मिलेगा। ठीक है राजदीप, उम्मीद करता हूँ मेरी कुंडली रीडिंग आपको अच्छी लगी हो या पसंद आई हो। ठीक है, हाँ, जो तीसरी जो कुंडली है वो राहुल जी की है। राहुल जी, आपका जो लास्ट का नंबर है वो मोबाइल का वो थ्री फोर है। आपने मुझसे दो सवाल पूछा जी कि आप जॉब लेस हैं, आपकी लाइफ में जॉब की अनस्टेबिलिटी है। दूसरा सवाल आपने पूछा कि आप पैसे वाले कब होंगे, एज क्या होगा। देखिए, पैसा एक state, richness is a state of mind, but ऐसा बोल देने से तो एस्ट्रोलॉजर का घर चलेगा नहीं। तो पॉइंट ये है जी कि पैसा आपकी ज़िंदगी में है। अच्छा, तो कुंडली के हिसाब से ही बोल देता हूँ जी कि लगन आपका जो है वो वर्गो है और आपका लगन का जो मालिक है वो मरकरी है, बुध है, और बुध ग्यारहवें घर में जाके बैठा है, पैसे के घर में जाके बैठा है। <coughs> माफ़ कीजिएगा। और शुक्र के साथ कंजंक्शन करके बैठा हुआ है। और कुछ शुक्र अगर देखा जाए तो भाग्य का मालिक है और फिक्स एसेट का मालिक है और वो इनकम के हाउस में जाके बैठा है। तो कहीं ना कहीं ज़रूर ये शो करता है जी कि आपके पास फिक्स एसेट्स काफ़ी हैं, पैसा आपके पास है, या आपके एंसेस्टर्स से आपको पैसा ज़रूर मिलता है, या आपकी फैमिली में पैसा है, वहाँ से आपका सर्वाइवल होगा, वहाँ से इनकम है। अब मुझे नहीं पता जी कि आप रिच को क्या किस स्टेट पे देख रहे हैं, बट अगर आप बैठ के खा रहे हैं तो आपके पास पैसा ज़रूर होगा। अगर नहीं है तो उठ जाइए, काम करिए, क्योंकि लगन भी यही कह रहा है। अभी आपकी महादशा इक्कीस तक राहु की चली होगी, तो राहु की महादशा अष्टम का राहु है। अष्टम का राहु भी बुरा नहीं होता, अच्छा फल देता है। सडन गेन और सडन लॉसेस ज़रूर देता है, लेकिन सडन गेन देता है, हेल्थ में ज़रूर इश्यूज हो सकते हैं। साइमल्टेनियसली बोलूँगा जी कि अभी आपकी महादशा गुरु की चली है। गुरु की महादशा आपकी दो हज़ार सैंतीस तक चलेगी, इक्कीस से लग गई है। पिछले तीन सालों से गुरु की महादशा के कारण हो सकता है कि कॉम्प्लिकेशन चल रहे हो, दिक्कत हो रही हो, हेल्थ में इश्यूज हो रहे हो, डिस्प्यूट अराइज हो रहे हो, या नौकरी में दिक्कत आई हो, या बिजनेस में लॉस हुआ हो, इस कारणवश शायद आप परेशान चल रहे हैं। अब बात यह आती है जी कि शनि की अभी अंतर्दशा चल रही है गुरु के अंदर, और शनि की अंतर्दशा गुरु के अंदर दो हज़ार छब्बीस तक चलेगी। ये अंतर्दशा में एक ही काम मैं आपको बोल सकता हूँ जो उठ के खड़े हो जाइए, आलस मत फैलाइए। अगर आपने आल, आलस कर रखा है तो आपको दिक्कत होगी, आलस की वजह से आपको प्रॉब्लम हो सकती है। अब आप आपके करियर के हिसाब से अगर देखा जाए तो एट प्रेजेंटली अगर आप semi job job cum business करें तो अच्छा रहेगा, या आप टीचिंग फील्ड में जाएँ तो अच्छा रहेगा। आपकी लाइफ में मेरे हिसाब से अगर आप टीचिंग और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में अगर आप बच्चों को हेल्प करते हैं, एजुकेशन वैसी है या सर्विस करते हैं इन चीज़ों में तो अच्छा रहेगा, क्योंकि गुरु की महादशा में आपको बच्चों के साथ अगर आप इंट्रैक्शन या एजुकेशन रिलेटेड बिजनेस अगर आप करें, क्योंकि शनि की अंतर्दशा चल रही है तो कहीं ना कहीं ये ज़रूर दिखाओ। तीसरे घर में शनि बैठे हुए हैं या मंगल के घर में, और मंगल भी देखा जाए तो कहीं ना कहीं चौथे घर में बैठा है, तो लग्जरी वगैरह वहीं से मिलेगी जहाँ से आप आप अगर एजुकेशन से रिलेटेड या बच्चों से रिलेटेड कुछ काम करें तो। और यहाँ पे सेमी जॉब, आप जॉब कम बिजनेस कर सकते हैं या किसी के साथ पार्टनरशिप में काम कर सकते हैं। हालांकि मैं ये बोलूँगा जी कि ये पार्टनरशिप फाइनेंशियल मत रखिएगा, ये सब ये कम्युनिकेशन रखिएगा और कम्युनिकेशन के थ्रू आपको अच्छा फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। कम्युनिकेशन रिलेटेड बिजनेस आप कर, कम्युनिकेशन रिलेटेड आप काम कर सकते हैं। और ये जो अभी आपका टाइम पीरियड है दो हज़ार सैंतीस तक वो उतना अच्छा नहीं है। गुरु का टाइम पीरियड जो है, महादशा जो चल रही है गुरु की उतनी अच्छी नहीं है, लेकिन इतनी बुरी भी नहीं होगी, क्योंकि गुरु आपके चौथे और सातवें घर का मालिक है, पार्टनरशिप और लग्जरी का मालिक होकर छठे घर में बैठा है। तो अगर आप कोई कॉम्पिटिटिव या आप कोई सर्विस सेक्टर में आप काम करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा, या बच्चों से रिलेटेड कोई काम करते हैं, सर्विस करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। सारी कुंडलियाँ ऐसी ही आ रही हैं, तीनों कुंडलियाँ मेरे को जितनी दिखाई दी हैं वो वैसी ही हैं। पैसे के रिलेटेड आपने जो पूछा है मुझसे, पैसे के रिलेटेड मैंने पहले ही बोला, फिक्स एसेट और कम्युनिकेशन से रिलेटेड अगर आप काम करते हैं तो आपके पास पैसा आएगा। और अगर आप आ, कुछ टीचिंग से रिलेटेड काम करते हैं तो अच्छा पैसा आएगा, मेहनत करनी पड़ेगी लेकिन अच्छा रहेगा। अपने बर्थ प्लेस से थोड़ा दूर अगर काम करते हैं तो भी आपको अच्छा बेनिफिट मिलेगा। जॉब अगर अपने बर्थ प्लेस से दूर लेते हैं तो भी आपको अच्छा बेनिफिट मिलेगा। या टीचिंग अगर आप करते हैं, कोई भी सर्विस काम कर, सर्विस से रिलेटेड काम करते हैं तो आपको अपने बर्थ प्लेस से दूर अगर आप काम करते हैं तो भी अच्छा फ़ायदा मिलेगा। मदर से बेनिफिट ज़रूर मिलने के चांसेस हैं, माँ से पैसे मिलने के चांसेस हैं, लेकिन कहीं ना कहीं माँ के हेल्थ को लेके भी थोड़े से ख्याल रखने पड़ेंगे। तो ये थी मेरी रीडिंग आपके रिगार्डिंग, होप करता हूँ आपको समझ में आया है। गुरु के उपाय ज़रूर करिए, गुरु और गुरु के अभी महादशा चल रही है, गुरु के उपाय ज़रूर करिएगा। गुरु से रिलेटेड कुछ उपाय ज़रूर करिए, जैसे गुरु बृहस्पतिवार को थर्सडे के दिन में कुछ भी पीली चीज़ अच्छे अमाउंट में कुछ भी पीली चीज़, चाहे कपड़ा हो, खाना हो, या जो भी आपकी श्रद्धा के हिसाब से वो डोनेट करिएगा, तो आपकी महादशा में थोड़ा रिलैक्सेशन होगा। दूसरा ये है कि शुक्र को मजबूत करिए, शुक्र शुक्र और बुध को मजबूत करिए। शनि की महादशा, शनि की अंतर्दशा चल रही है तो शनि भी तीसरे घर में बैठे हुए हैं, तो शनि को भी आप अभी के लिए शनिवार को और मंगलवार को सरसों का तेल डोनेट करिए। किसी गरीब को आप सरसों का तेल दे देंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। और बुध को मजबूत करिए, अगर हो सके तो मरकरी बुधवार को कुछ ग्रीन चीज़ का डोनेशन करिए। अगर ग्रीन चीज़ का कुछ डोनेट करते हैं तो और माँ शक्ति की पूजा करते हैं तो आपकी इनकम में अच्छा ग्रोथ है, लगन स्ट्रांग होगा, वर्क में भी बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि बुध आपके लग्नेश और वर्किंग लॉर्ड होके इनकम के घर में बैठे हैं तो इनकम ज़रूर देंगे बुध, लेकिन बुध को स्ट्रांग करना पड़ेगा यहाँ पे, क्योंकि गुरु और बुध की दोनों की बनती नहीं है और आपकी महादशा ये गुरु की चल रही है, तो बुध और गुरु को दोनों को गुरु को शांत करना पड़ेगा, जुपिटर को, और मरकरी को स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा। तो इन सब चीज़ों को करिए। वेनसडे को कोई ग्रीन चीज़ों का डोनेट करिए और चिड़ियाओं को अगर आप फीड कर सकते हैं, बर्ड फीड करिए बुध के लिए, वो भी अच्छा रहेगा। कोई ग्रीन चीज़ें अगर वेजिटेबल्स या वगैरह हो तो वो बर्ड फीड के लिए डाल दीजिएगा, तो बुधवार को या डेली बेसिस पे करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। नौकरी में ज़रूर ग्रोथ मिलेगी। अभी अगर आप मेहनत करें, अगर आप आलस में बैठे हुए हैं तो आपको ज़्यादा दिक्कत है, आलस को छोड़ना पड़ेगा। हो सकता है आप थोड़े लेथार्जिक हो गए हों, अगर ऐसा है तो प्लीज़ उसको छोड़ दीजिए। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी रीडिंग समझ में आई या पसंद आई हो। Thank you. आखिरी कुंडली हिना जी की है। हिना जी, आपका जो लास्ट का नंबर है वन फाइव ज़ीरो है मोबाइल का। आ, आप गुजरात से हैं, ठीक है।
ये वेल जो ये कुंडली है कुंभ लगन की है, मेरी फेवरेट, मेरा फेवरेट लगन है, मेरा खुद का लगन है तो मुझे फेवरेट लगेगा ही, तो कुंभ लगन का है। लेकिन हिना जी यहाँ पे आपने जो दो सवाल पूछे, एक क्लिनिकल प्रैक्टिस के लिए पूछा और एक फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के लिए पूछा और फर्दर स्टडी के लिए पूछा। तो ठीक है, पहले का जवाब फाइनेंशियल स्टेबिलिटी। फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के लिए आपको दो साल की वेट करना पड़ेगा। उसके बाद जब आपका शुक्र की महादशा लगेगी, बीस साल के लिए लगेगी, छब्बीस से छियालीस तक, और वो लगेगी करीबन करीबन अगस्त के आसपास जब लगेगी, तब आपकी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी आपकी मेहनत से आपको मिलेगी। आप अपनी मेहनत जब करेंगी तो आप यहाँ राशि परिवर्तन हुआ है क्योंकि शुक्र तीसरे घर में बैठे हुए हैं। तीसरा घर कम्युनिकेशन का घर होता है, करेज का घर होता है, ठीक है, छोटी मोटी चोट और छोटे मोटे ट्रैवल का होता है। लेकिन तीसरे घर का मालिक आपके नवम भाव में जाके बैठ गया है, मंगल जो है। तो यहाँ पे अगर देखा जाए और वर्किंग लॉर्ड होके भी नवम घर में जाके बैठ गया तो कहीं ना कहीं यहाँ भाग्य का सपोर्ट ज़रूर मिलेगा, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी मिलेगी, उसकी कोई टेंशन नहीं है। टेंथ लॉर्ड और थर्ड थर्ड हाउस का लॉर्ड अगर भाग्य स्थान में जाके बैठ गया तो उसमें बहुत ज़बरदस्त बेनिफिट मिलेगा। लेकिन उसकी महादशा नहीं होगी, लेकिन उस पर उस नाइन्थ लॉर्ड की दृष्टि होगी, भाग्य के भाग्य के घर के मालिक की दृष्टि होगी। और यहाँ पर राशि परिवर्तन हुआ है दोनों प्लैनेटों ने, तो ये बहुत ज़बरदस्त अच्छा अच्छा देगा। फाइनेंशियल स्टेबिलिटी दो हज़ार छब्बीस के बाद आप उम्मीद कर सकती हैं, और वो लॉन्ग टर्म के लिए रहेगी, पच्चीस से छब्बीस से लेकर छियालीस तक रहेगी, जितना मुझे astrology पता है उस हिसाब से मैं कह सकता हूँ। इसके अलावा बात कीजिए कि आप क्लिनिकल प्रैक्टिस करना चाहेंगे या स्टडी, ये आपने मुझसे सवाल पूछा है। देखिए एट प्रेजेंटली मुझे जितना दिखाई दे रहा है आपकी केतु की महादशा लग गई थी दो हज़ार उन्नीस से, शुक्र की बुध की महादशा चल रही थी दो हज़ार उन्नीस तक। बुध की महादशा जब तक चली तब तक तो एजुकेशन आपकी अच्छी रही होगी, ठीक ठाक रही होगी, बेहतर रही होगी, मेरे हिसाब से बेहतर रही होगी एजुकेशन। लेकिन उन्नीस के बाद से आपकी एजुकेशन में कहीं ना कहीं कोई विघ्न या कहीं ना कहीं कॉम्प्लिकेशन आ रहे होंगे और वो कहीं ना कहीं दिक्कत दे रहे होंगे। या तो आपके बर्थ प्लेस से बाहर आपने जाके अपनी एजुकेशन ली है और वहाँ जाके आपको एजुकेशन मिली होगी। अब बात यह आती है कि क्या फर्दरली आपको एजुकेशन में फॉरवर्ड करना चाहिए या क्लिनिकल प्रैक्टिस। देखिए कहीं से भी मुझे ये दिखाई नहीं दे रहा जी कि अभी आपके एजुकेशन का कोई समय चल रहा है, एजुकेशन का कोई समय मुझे दिखाई दे नहीं रहा। बुध की महादशा जा चुकी है, बुध की अंतर्दशा भी निकल चुकी है, तो कभी ये नियर फ्यूचर में कोई भी एजुकेशन से रिलेटेड कोई काम दिखाई नहीं दे रहा। हो सकता है गुरु दो हज़ार चौबीस जून तक के लिए बैठा हुआ है और गुरु आपके तीसरे दूसरे घर में बैठा हुआ है, तो पेरेंटल प्रेशर या फैमिली के कोई कम्युनिकेशन या ऐसी चीज़ें हो रही हो, इस वजह से आपको लग रहा हो जी कि मैं एजुकेशन में चली जाऊँ या एजुकेशन करूँ। बट मुझे लगता है एट प्रेजेंटली आपको कहीं अगर सर्विस में आप जाना चाहती हैं तो अच्छा रहेगा। आप अगर क्लिनिकल प्रैक्टिस करेंगी तो आप सर्विस क्लास में जाएंगी, मेडिसिन लाइन में जाएंगी और मेडिसिन में आप प्रैक्टिस करेंगी तो अच्छा रहेगा। ये दो हज़ार छब्बीस तक आप मेडिसिन लाइन में आप प्रैक्टिस कर लीजिए, उसके बाद हो सकता है कि आपको कोई जॉब मिले या आपको कोई ग्रोथ मिले या एजुकेशन की अपॉर्चुनिटी मिले, तो आप उसको ग्रैब ज़रूर कर सकती हैं। उस टाइम पे आप जो चाहेंगी वो आपको मिलेगा, पैसा चाहे पैसा, लेकिन आपकी मेहनत से आप अपनी करेज से कर सकती हैं।
इस पॉइंट ऑफ व्यू में मुझे दिखाई नहीं देता है, कहीं ना कहीं यहाँ पे ज़रूर दिखाई देता है कि अभी आप प्रैक्टिस करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि केतु आपके बारहवें घर में बैठा हुआ है और केतु की महादशा चल रही है। साइमल्टेनियसली देखूँ तो मून भी, चंद्रमा आपके चौथे घर का मालिक, छठे घर का मालिक और छठे घर में बैठा है, तो कहीं ना कहीं आप सर्विस सेक्टर में बहुत अच्छा नाम करेंगी, बहुत अच्छा काम करेंगी। और राहु के साथ बैठा हुआ है तो कहीं ना कहीं लेकिन यहाँ पर सेटिस्फेक्शन या हेल्थ में कोई प्रॉब्लम आपके खुद की भी दिखा रहा है, तो उसको थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। गुरु के बाद शनि, शनि के बाद बुध, शनि के बाद बुध लगेगा तो लास्ट में 25 के बाद अगर आप कोशिश करें तो थोड़ा बहुत कोई एजुकेशन छोटा मोटा ले सकते हैं। मतलब 25 अगस्त के आसपास या जुलाई के आसपास अगर आप कोई एजुकेशन लें 25 के बाद और एक साल के लिए अगर कोई एजुकेशन लेती हैं तो ठीक है, अदरवाइज़ कोई ख़ास एजुकेशन में यहाँ पे मुझे दिखाई देता नहीं है। 25-26 में अगर हो सके होगा तो शायद होगा, अदरवाइज़ कोई ख़ास मुझे अपॉर्चुनिटी दिखाई नहीं दे रही है। अभी 24-25 में तो कोई अपॉर्चुनिटी दिखाई नहीं दे रही है। अगर आप क्लिनिकल प्रैक्टिस जा रही हैं तो अच्छा रहेगा। एक चीज़ ज़रूर नोटिस पकड़ा दूंगा, बुध आपकी अच्छी स्थिति में बैठा है, शुक्र अच्छी स्थिति में बैठा है, क्योंकि मंगल अच्छी स्थिति में बैठा है, लेकिन शनि आपका लग्न शुक्र अच्छी स्थिति में नहीं बैठा है। आपने ये सवाल पूछा नहीं है तो मैं ये लेकिन फिर भी जवाब दे देता हूँ कि आपका लग्नेश अच्छी स्थिति में बैठा नहीं है, आप हिम्मत नहीं कर पाते हैं या डिसीजन मेकिंग में आप ड्यूलिटी ले लेती हैं, कहीं ना कहीं आप कंफ्यूज हो जाती हैं या आप करेज नहीं कर पा रही हैं। और कहीं ना कहीं ना कहीं शनि आपकी कम्युनिकेशन में भी कहीं दिक्कत दे रहा है, आप अपनी कम्युनिकेशन हार्श कर लेते हैं या आपकी कम्युनिकेशन में कहीं ना कहीं लैकनेस आ जाती है, इस वजह से आपको दिक्कत हो रही है। अपनी कम्युनिकेशन को सुधारिए, अपने शनि को सुधारिए। शनिवार के दिन हनुमान चालीसा का पूजा करिए, सरसों का तेल का दान करिए और जितना हो सके शनि को सुधारने की कोशिश करिए। अपनी कोई भी पुरानी लोहे की चीज़ें, किसी से भी कोई भी लोहे की चीज़ें मत खरीदिए, मतलब फ्री में मत लीजिए, कोई भी मेटल मेटल चीज़ कोई भी कभी भी किसी से फ्री में मत लीजिएगा। और अपने पैरों का ध्यान रखिएगा, अपने शरीर में हमेशा क्या बोलते हैं, शनि से रिलेटेड कोई भी चीज़ें हैं उन उनको थोड़ा सा ध्यान से काम करिएगा, क्योंकि शनि यहाँ पे माफ़ कीजिएगा डाउन है आपका, और शनि डाउन यहाँ पे होने के कारण आपके लिए अच्छा रिजल्ट नहीं देगा और आपको शनि के उपाय करने ही पड़ेंगे। तो आपको शनि के ज़रूर उपाय करने चाहिए। जो जो आपको कोई किसी पंडित से पूछ लेगा शनि के क्या उपाय हैं, लेकिन वर्किंग वाले करिएगा, मंत्र पाठ करिएगा, लेकिन वर्किंग वाले ज़रूर प्रैक्टिकल उपाय ज़्यादा करिएगा। जैसे सरसों का तेल का दान अगर आप जितना हो सके उतना मंगल और शनिवार को दें, या कोई भी आ, काली चीज़ का डोनेशन करें, या आप किसी मंदिर में जाके शनिदेव को, शनिदेव की किसी मंदिर में जाके किसी का कुछ डोनेट करें, या किसी मंदिर में आप मंदिर के लोगों को हेल्प करें या कुछ करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। या आप कुछ फ्री क्लिनिक या फ्री सर्विसेज प्रोवाइड करें तो अच्छा रहेगा। अपने कम्युनिकेशन पे थोड़ा सा हार्शनेस कम लाइएगा या अपनी कम्युनिकेशन में लैकनेस कम लाइएगा, कमी ना रहे आपकी कम्युनिकेशन में, उसके लिए ज़रूर कोशिश करते रहिएगा। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी कुंडली रीडिंग में आपको पसंद आई हो या समझ आई हो। तो ये मेरी आखिरी रीडिंग थी, मैंने आज चार कुंडलियाँ रीड करी हैं, सिलेक्टेड कुंडली जो हुई है उनमें से चार कुंडलियाँ रीड हो चुकी हैं और नेक्स्ट रीडिंग जो हो पंद्रह मार्च के बाद होगी। तो उसके बीच में मैं बोलता ही रहता हूँ कि नया वीडियो डालूँगा, डाल ही नहीं पाता हूँ, समय ही नहीं मिल पाता, माफ़ कीजिएगा उसके लिए। बाकी धन्यवाद।